हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं क्लोस यॉर आइस नाइस नहीं पेले पताओ क्या सूप्राइस है। जस्क लोज करो नाइस। ना ओपन। अरे भाह गुलाव भी लेके आयो। क्या बात है। यह गुलाव नहीं है। इसमें तुमारे लिए और भी कुछ है। मीर, तुम भी ना? मुझे देखने दो, क्या सर्प्राइज है? ओ मैं गॉड़! तो मिस स्नेहा कोमाद, क्या आप अपनी पूरी जिन्दगी मेरे साथ बिटाना पसंद करेंगी? नहीं, सिफ यही जिन्दगी नहीं, बागी सातो जनम भी. जी सर, क्या लाओ आपके लिए? पैसे, पैसे मिलेंगी? पैसे? कैसे पैसे सर? मेरे पास पैसे नहीं है, पैसे चाही मुझे, प्रीज, मेरे पास पैसे नहीं है, थोड़े पैसे दीजे. अजीब आद मी, सूटबूर पैंट के वेटर से पैसे मांग रहा है? दिखने में तो ठीकठा घर कर लगता है, पता ने क्यों? सर, पैसे चाही मुझे. मुझे सच में पैसे चाही. प्लीज, थोड़े पैसे दे दीजे, मेरे पास पैसे नहीं है, मैं जूट नहीं बोल रहा हूँ. वह भाइसाब थोड़े पैसे दीज्टा प्लीज मेरे पैसे नहीं है बहुत जरूरी है उसको लेकर जाना यहाँ नहीं तो मर जाएगा वो किसको लेकर जाना है कहा लेकर जाना है अरी व व उधरा फर को मर रहा है प्लीस प्लीस मैं हाट जोड ओढ़ Mengglass आप सबसे हाथ जोड़ाओ, प्लीज, मुझे थोड़े पैसे देदीचे, प्लीज अरे भाई साब, क्या हुआ, कौन मरने वाला है? वो देखा, उदर, उदर, वो मर रहा है, उसको ट्रीटमेंट जाए, ये मेरे माद पैसे नहीं है, प्लीज, आप मेंसे कोई पैसे देदो या अच्छा, चलो, डिखाओ कहा है वो तुम्हें इतनी दवाईया भी चाहिए होती है? हाँ, अब भाईया वो एक तवाई दे ना, हाँ, वो रेडवाली और कुछ? नहीं नहीं, बौत हो गया, आप तो बिल बनाई है हाँ, ये भी खातम है पाप रे, अरे, क्या कर रे भाईय साब? ना पास क्यों खड़े है जरा दू रटके खड़े होई है एक काम कीजे टोटल कितने हुए और उसका पैसा भी आट कर दे लिए जी और इन सब को एक सब्सक्राइब एक बारी समझाया ना तो जहे एतनी उमत मेरी बीवी को शड़ता आटको जोगा इसे कैसे रहने तो इन जैसे लोगों की बज़े से देश में रखिया के लिए खूम नहीं पाती है इसको तो आज मैं सबक सिका है इसको तो आज मैं सबक अभी तक आज आना चाहिए थाना यार अभी तक नहीं आए उनका फोन भी नहीं लग रहा तू टेंशन मतले यार शायद कहीं अठक नहीं होंगे हाँ जाएंगे डॉन बारी और शायद कहीं आज़े देख रूपा चाची अरे यार मुझ चुपालेने तो फिर से पिछे पढ़ जाएगी क्या है फिर रुपच्चा पताने अभी आजाएगी तो कहां से कुछ अरे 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 तूम दोनों मुझ खपाकर कहां जा रही हू अगर मेरा बेटा घर नहीं आये ना, तो तुम दोनों देखना, मैं क्या करती हूँ? Sir, इस आदमी की जेब से वाल्ले टाइटी वगरा कुछ भी नहीं है, पर यह लोगो है, पास्ट कैप सर्विस, उसकता है यह एक टैक्सी ट्राइवर नहीं है? इसके शरीर पे कोई फरोश वगरा भी नहीं है, इसके बॉड़ी से तो बताना मश्किल है कि इसके मौत कैसे हुई होगी, आप शुरू से टीटेल पे बताईए कि यह आदमी एक्जाक्ली मरा कैसे है? सर, यह मेरी वाइफ है, हम तो सिफ एडिकली स्टोर पर दवाईया लेने आयते हैं, और फिर अचानक… वे आदमी ऐसे ही अचानक गिर पड़ा और मर गया? सर, हम सच बोले हैं सर, हम लोगों कोड़े कुछ नहीं किया? सर, यह देखिए, इसके बैग में बहुत सारा कैश मिला है सर, लगबग आठ से दसलाक रुपे होंगे सर, एक टाक्सी ड्राइवर के पास इतना सारा कैश? मत्तब यह आदमी कुछ गरवड था सर, हो सकता इतना सारा पैसा कहीं से तूट कर लेकर आया हुआ है सर, मुझे लगा वो बहुत जादा पिया हुआ था शरब तो नहीं पी असने सर सर यह देखिए, नाक और कान में से खून निकल रहा है इतन है क्पलप ये जार दया गिया है और स्यायद इन पैसों के वजब एस ग्वेस से इस ड्रैवर का खून किया गया है सर अभाने पहले पता था कि आदम वरने बादा है बहले ये जी हाँ बहले से किसे बता था कि आदमी आमरने वाले इसके मोत की भविशिवानी तो पेले ही करके गया था. कोन भविशिवानी कर गया इसके मरने के? सर, भो.. बतानी सर कौन था? कौफी शॉप में पैसे मांग रहा था. क्या हुआ? कौन मरने ़ला है? वो एू, टैक्सी ड्रैगोर. पीछे वाली गली में मेडिकल शॉप के साब ले वो आदमी आप लोग उसे पैसे मांग रहा था इस टैक्सी टैवर को बचाने के लिए सर यही सुनके तो हम भी हैरान हो गये थे मतलब उस आदमी ने खोनी का चैरा देखा होगा कहा थो आदमी किस तरफ गया नहीं सार हमें नहीं पता हूँ हूँ यह उन्ती वांच इस टैशी कंपनी में फोन करके इस ट्रैवर की पूरी डीटेल्स निकालो तब तक हम लोग आसपास चान्विन करते हैं शायद वो ओई शेवानी करने वाला आदमी मिल जाए अब आप तिनो, अब आईए हमारसा अरे जल्दी लियाओ ना यार खाना अरे मोहिनी प्लीज लियाओ खाना बहुत भूग लगरी मर जाओंगा भूग के मारे सॉरी डालिंग, मैं तुम्हें बताना ही भूल गई आज गर पे खाना नहीं बनाया खाना नहीं बना, क्यों? बावर्ची आया ही नहीं, निकाल दो तुम उसे, किसी दूसरे को रख लो इसका मतलब है जब तक नया बावर्ची नहीं आता है, मैं भूखा ही रहूँगा तुम खुद खाना नहीं बना सकती हो, क्या? पना तो लेती, पर मैंने मैनिक्योर किया था ना, ना कुन खराब हो जाते तुम बाहर से कुछ मंगवा लो ना? आप तो भी करना बड़ेगा अच्छे सुनो, मेरे लिए जलेबी बी ओर कर देना सुब़ेसे कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है तुम भी करत्या य jon था क्या हुआ आज मेरे रती कि क्या? पता नहीं क्यों मैने तुमसे शाधी कर ली भगवान ने इसा पती दिया जिसे मेरे सुन propre की कादरना जा कि महले का मौसम देको लोग मेरी तारीफ करते नहीं थखते हैं हाँ, बॉस, एक और नोट करूँ, एक हिदरवादी बिर्यानी और एक प्लेट जले भी, अड्रेस है C41, नेपसराय, एगिनिश रोड, यार थोड़े जल्दी पिछवाना बहुत भूख लग रही है, हाँ, थैंक्यू. मैं सिर्फ अपनी भूख की पड़ी है, मेरी कोई परवा ही नहीं है? अरे यार, परवा है ना, क्यों नहीं है परवा? आप, देखो ना, तरवाजे पे कौन है? हाँ, हाँ, जा रही हूँ. कौन है आप? क्या चाहिए? क्यों है? अंदर आना है. अगर क्यों? अब, ऊपर तीसरे कमरे की बीच वाली अलमारी में, दो प्रेमी डान्स करएं मुझे उनसे मिलना है. हाँ, प्रेमी डान्स करएं? अलमारी में? अब, और यह वह कौन डान्स कर रहा है? कौन है? मालो मैं. अरे मालोनी, तु तु ते देर से क्या बाते कर रहे हो इससे? हलो? भाई साफ? या, या जाए है? उबर के तीसरे कमरे की बीच वाली अलमारी में तो प्रेमी डांस कर रहे हैं, मुझे मिलना है उनसे, प्लीज! तीसरे कमरे में बालमारी तो है, पर इने कैसे बता? इस सब बहाने हैं घर में घुसने के, फुपसूरती देखके लट्टू हो गए हैं भाई साफ ए भगवान, तुम किसी के सामने कुछ भी बोल देती हो, हां? अंदर जाओ, मैं बात कर दो इससे मैं क्यो अंदर जाओ, जो बात करनी ही मेरे सामने करो भाई साफ, बताइए, कौन है हाँ, किस से मिलना है, क्या काम है? अरे बोला ना ओपर दो प्रेमी डांस कर रहे हैं, मुझे उनसे मिलना है, प्लीज! कहा था ना मैंने? देवाने हैं ये मेरे मैडम, ये तुम्हारे देवाने नहीं है, ये ना दिमाग के देवाने है, भाई साफ, ओ भाई साफ, यार यहां पर ना कोई नहीं है, कोई प्रेमी डांस नहीं है, कोई प्रेमी डांस नहीं हो रहा, जाइए, ठीक है, अभी जा रहा हूँ, दोबारा जरूर आउंगा, वो अपने जो फोटो भेजी थी मारे हुए टेक्सी ड्राइबर की वमलिली हमको नहीं सर वहाँ मारी कंपनी में काम नहीं करता था तरा पेक्सी ड्राइबर उस कंपनी का था ही नहीं तो उसके पास ब्लैस हाई का से रही है हाँ, जब, भच्छपन में मेरे स्कुल में भी हुआ था फेंसी ड्रेस कॉमपेडिचन, आलू पनाता में उसमें एवावावाव सर, यहीं पास्ट में एक फेंसी ड्रेस के कपरों की दुकान है यहाज तो जो आलू खुशामदीद, खुशामदीद अरे, तल्वार नीचे कीजिए आप, नीचे कीजिए, कौन है आप? अब अपनी तारीफ क्या करें, जिल्ले लाही? तारीफ उस खुदा की, जिसने जहां बनाया नाचीज को चुन्नी लाल कहते हैं, इस बड़ी सी दुकान का, छोटा सा मालिक, चुन्नी लाल परमाईए, क्या खिद्मत कर सकता हूं मैं आपकी? मालिक के दुकान चुन्नी लाल जी जरा इस तस्वीर को देखिए और बताईए, क्या आपने इस आदमी को कभी देखा है? चेहरा तुजरा देखा हुआ सा मालू होता है अरे हाँ, ये तो मदन है मदन? कौन मदन? अनकार है जनाब, बड़े परदे का शौकीन, इस शेहर में अपनी फनकारी दिखाने आया है पिचकारी? कौन सी पिचकारी? अरे भाईजाब, होली तो कप की बिच चुकी है क्या सुन रहे हो, फ्रेडी? इचकारी नहीं बोलावो फनकार, फनकार, एक्टर, एक्टर है न वो? अच्छे, एक बात बताईए ये जो लिबास इतने पहना है, आप ही की इस दुकान का है न? जी हाँ जनाब, लिबास तो ये अमारी दुकान का है, मगर उस पर ये जो बिल्ला लगा है, वो हमारा नहीं है बिल्ला? अरे बाई साब, आपको इस फोटो में बिल्ला कहां से नजर आ रहा है? मुझे तो बिल्ली भी नजर नहीं आ रही है पड़ी, यहाँ बिल्ले और बिल्ली की बात नहीं हो रही है ये देखो, इस फोटो में जो टैग लगा है न, इसकी बात कर रहे है, बिल्ला जी हाँ जनाब, उस टैग के बारे में गुफ्तगू हो रही है अगर एक बात बढ़ी जनाब, ये मदन इस तस्वीर में किस तरह से लेटा हुआ है? किसी लाश का किरदान ने वारा है क्या? कुछ ऐसा है समझ लीजी लेकिन एक बात बताईए, जापना क्या ये मदन आपकी इस दुकान में अक्सराय करता था नए नए लिबाज लेने के लिए? जी हाँ जनाब, मगर उस बेचारे का हाथ जरा तंग रहता था कभी भी पूरी कीमत चुकाही नहीं पाता था मगर हम ठहरे रहम दिल शेंचा, जिल्ले इलाही हमने कहा बरकुरदार कोई बात नहीं जब बड़े परदे के बड़े सितारे बन जाओ तब चांद से हमारी मुलाकात करवा देना सारी रकम वसूल हो जाएगी वाँ भाई साब आपकी वाइफ तो बड़ी खुश रहती होगी न आपसे जब भी आप मुझे खुलते हो आपके मुझे गुलाप के फुल जड़ते हैं जनाप, आपके ही कानों में रज गुला हुआ है वरना घर में तो हम अक्सर डाटी खाया करते हैं अच्छा, फिर तो हम दोनों एक ही कस्ती के मुशाफिर हैं आप हो गया जनाप, ऐसा तो कुछ नहीं कहा था मगर यह जरूर कह रहा था कि एक दो दिन में मारी सारी रखम चुका देगा लगता है कोई बड़ा रोल हाथ में आ गया है अब कौन सा बड़ा रोल इस मदन को मिला था ये तो वही लोग बता सकते हैं कौन लोग सर्थ कास्टिंग डिरeक्टर्स चैनल पर खाश्टिंग डिरेक्टर्स दिलीजन में रोल्स दिलाते हैं एक्टर्स गो इसी नकी मैंए था वो आथमी हा Не यहाप? हाँ हाँ अगर यहापे आया था उ आखे यहापे आया था बड़े तो इसका चेरह सवरूर इस तुकान के CCTV कैमरा में गैल्फ हो गया होगा इस्टेन गटेमे ये CCTV क्यामरा थुली जेर के लिए भी और तो निकी दैना नहीं किया थो नहीं सर एक सेकेन्ड के लिए भी बनन नहीं हुआ यही है यही है काले कप्रो वाला यही है वादमी यह है यह यह तो नेक सराय के तरफ जा रहा है ज़रा इस आदमी के चाहरे पर जूम कर दो यह सर अधर यह है तो यह है श्रिया नेक सराय के तरफ जितने भी दुकाने हैं एटियम है जहां पर सीची टीवी कैमरा लगिया है उन सब को एक फोटो पेज़ दो और उनसे पूछो कि पिसले तीन घंटे के उनके फुटेज में या आदमी कहीं दिखाए देता है किया और अगर हां तो हमें इन्फॉम करता है सफ इसके प्लीज आप खिमत मत हरें आपके बेटे के तुने को अब्सुरू सब दिलवातार ही रहें है सफ मैं जानती हूँ मेरे बेटे का खुन अवारा एक नमबर का वो गठा रहता है था है यह है रिया हूँ तो हुस मेरा नाम है तो बता जाहर देकर मारा मधन को सर कैसी बात कर रहें है मिममम मधन को क्यू जाहर दूँगा तूट पर एक बार तूने मधन क की ताही कि ती कि हुँ आपधा थाए मैं कीदी बिटाई मानता हूं मैं उसे मेरी गल्फरेंड के साथ दिन दाड़े चेड़ चाड़ की थी सर अगर आपको यकीन नाय तो आप मेरी गल्फरेंड मैया से पूछ सकते हैं माया नाम है तुम्हारी गल्फरेंड का सर बाकी दुकानों के सीसी टीवी फुटेज के मुताबिक उस आदमी को आखरी बार इसी एरिया में दिखा गया है और उसके अगले सीसी टीवी कैमरा में वो दिखा नहीं है इसका मतलब वो यही कई आसपास ही है निकल के लेखा होगे है यह बहुत अच्छा फैल है बहुत अच्छा होता है बहुत अच्छा होता है और कभी कभी चुराग भी मिल जाते है करता भी क्या मेरा वाई भी टेक्सी ड्राइवर इसलिए दर्सका नोट थमादिया मेने उसे ठीक ठीक यह वता हो गया किस तरह साफ इदरी इस गली में गया साफ यहां पर आज सुप्रिया जी साफ अच्छा जा रहे हैं तो फेल ने कुद ने है अब हम लोग बस यहीं तक यह फोटो देखो तेसा आदी को पहचानता हो अरे यही तो अगुन्दा जो बार-बार मेरे घर पर आकर मेरी बीवी को छेड रहा है हम लोग इसी को सबख सिखने का रहे हैं इसने आपकी बीवी को भी छेलाए क्या है हम लोग CID से हो और यह हॉकिस्टिक खेलने के लिए है कानून को हाथ में लेने के लिए खबर्दार आइंदा ऐसा कुछ किया तो समझे सॉरी सर सर लेकिन CID से ढून रही है यह बहुत मुझसे काता कि वो मेरे घर पर दुबारा आएगा चीक है तुबारे घर चलता है आइए सर तुम लोग ज़ा जल्दी आओ लग्टा यह अंकल आगए रूपा चाची यहाँ? माया कहा है अंदे लेए क्यों किया तुम लोगोंने यहसा? क्या विगाड़ा था मेरे भीट्टे ने तुमारा है? हमने क्या किया? अरे, तुमने उन हैरी ने मिलकर उसे जया देंकर पानाला है रूपाजी, जला शान तुजए है शान तुजए है शान तुजए है माम आप मेरे साथ आए प्लीज मुझे डेटेल में बताएए क्या हुआ आए हम लोग सी आइडी से जो कुछ भी हुआ है साफ साफ बताना सर वो मदर हमें बहुत परिशान किया करता था हम जब भी कहीं बाहर आते जाते हमें हमेशा परिशान करता तो इसलिए तुमने उसे जहर देकर मार डाला है नहीं सर माया खुड नहीं कर सकती है तुम कौन हो? मैं परिटी सर माया की दोस्त हूँ सर माया बहुत परिशाने दो दिन से और उपर से अब ये सब परिशाने? क्या परिशानी क्या है? मेरे अंकल गायब है वो दो दिन पहले अमेरिका से आने वाले थे वो एरपोर्ट भी पहुँच गय थे लेकिन एरपोर्ट से ना जाने वो कहां गायब हो गय? वो अभी तक घर वापस नहीं आया है उनका वोई फोटोग्राफ है तुमारे पास जी सर एक मिनट सर हमने उने बहुत ढूंदा हार जगा ढूंदा पुलीस में रिपोर्ट भी लिखवाई पर उनका कहीं कुछ पता नहीं चला, सर यह है तुम्हारे चाजी जी सर मैडम, अगर तुम्हारे अंकल दो दिन पहले अमेरिका से आये है तो फिर मदन के मौत की भविश्यवाणी कैसे कर सकते है भविश्यवाणी? तुम्हारे ये अंकल जानते थे कि मदन की मौट कब होने वाली है? अंकल को पता था? लेकिन ये कैसा हुआ? वही हम पता लगाएंगे. लेकिन जब तक हमारा इन्वेस्टिगेशन पूरा नहीं होता है. तुम लोग शायद छोड़ कर कहीं नहीं जाओगी. ऐसा भी क्या बिचारे ने जो तुमने घर में C.I.D. वालों की फॉज इखटा कर ली? शो बाते तुम्हारी समझ से परे हो ना, उनके बारे में कुछ नाहीं बोलो तो अच्छा है, समझी? सीधे-सीधे क्यों नहीं कहते है, जलते हो तुम उससे. वो बिचारा अच्छा आदमी लग रहा था. मेरे पती को ना पसंद नहीं है, कोई मेरे खुबसूरती की तारीष करे तो. वैसे सारी काफी ज़्जती है मुझ पे. आपको क्या लगता है? बॉल अच्छी लगती है, साड़ी. थैंक्यू. लगता है आगया बिचारा. एक विटेक मुट्ट, आप रोकिये. मैं देखता हूँ. वो दीजे ना, प्लीज. वही, बीच वाली अलमारी में जो प्रेमी डांस कर रहे हैं. दीजे ना, प्लीज. मुझे मिल्ला है उससे. दो प्रेमी अलमारी के डांस कर रहे हैं. हाँ. सर, देखा सर. मैंने कहा था आपसे. सर, पतानी सादमी को कैसे पता जल गया कि हमारे खर के उपर वाले कम्रे में तीन अलमारी हैं. आप मुझे अलमारी दिखाओ. जीज. आप अब अंदर आईए. आप मुझे. आप मुझे, आप मुझे. सर, यह सारा समन्न पिष्ली में खर्णमा लिखते हैं. और यह अलमारी भी. इससे अलमारी की बत कर रहा था. बीच वाले अलमारी. तो इसकी बात कर रहा था. यह देखिये. इनी प्रेमियों की तलाश थी न आपको. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. यही तो है वो. यही तो ढूंड रहा था मैं. आप नहीं जानते आप में कितना बड़े उपकार कैं मुझ पर? थैंक यू सोनाच. आप अमने आपसे अच्छे में कुछ बात कर दिए. आप आया हमारे सारी. रहे। आया. बात यू सारी. थैंक यू सोनाच. कूप्सूर्ती. कुप्सूर्ती. यह से मेरे तरफ क्यों देख रहा है क्या पता बात करके देख खुबसूरती क्या आप जानते है खुबसूरती क्या होती है यह हम जानते है खुबसूरती क्या होती है यह होती है खुबसूरती मतलब कुछ नहीं पता आपको खुबसूरती के भारे में आप मेंसे किसी को कुछ भी नहीं पता मैं जानता हूँ खुबसूरती क्या होती है ठीक है ठीक है जलो ठीक है हमेंसे कोई नहीं जानता है के खुबसूरती क्या होती है अब आप हमें बताये खुबसूरती क्या होती है खुबसूरती हरी जुडिया नुढूरत सुल्फे और हात महंदी बाले हाथ ओके यह अपको तो बहुत घ्यान है को प्युपसूरती के आरे क्योंकि मुझे कि आपसूरती का गान हो चुका है थिस तरह के से यहाद मी बातर गरना है बहुत बक्त लगए लगे हैं, यह समीन पयाने पर वाक्त आवताज है. बिल्कुल, बिल्कुल. अच्छा, एक काम केजिए, आप महाँ आए. लंबे बाल, सुनिए लंबे बाल. हाँ. वो भी है खुबसूर्ट. कामा, कामा. काले, लंबे बाल, काली आखें. मैंने बताय था काली आखें? आपिल्कुल, बताया था. आपिल्कुल, बताया था. मैंने पेल्डे बताया था, आपिल्दे. बताया था. कामा, बताया. काले, आखें. नहीं बेखेंगे, जरा, अपने आपकों के पोल्टे. यहाँ. बट. जराएं. लुए माइ गाड़! क्या हुआ? क्या हुआ इसे? तो एको बस, इसकी आपकों की पुत्निया गवार्सने को, इसकी पुत्निया जरुद से ज्यादा बड़ी है. तो? और दुंद्री भी है. असर लिकीं इसका क्या मतलब? इसका मतलब यह है कि इस इस इंसान को कोई ऐसे चीज दी गई है, कोई ऐसा केमिकल, कोई ऐसा जहर, इससे इसकी नर्फस पर बहुत पुरा प्रभाव बढ़ा है. और इससे लिए हैं इसा बत्वाब करता है. हूँ. हूँ. जल्दी से जल्दी पता लगा यह कौन सा जहर है, जो इने दिया गया है. अंकल, थेंग ओड़ आप ठीक है, आप यकीन ने मानेगे हैं मैने आपके लिए कितनी प्रात्ता किया है. आ, आम सॉरी पर आप कौन हैं? अंकल, मैं माया, आपके दोस्त अशोक की बेटी, आप मुझे भूल गए? माया, रभा जुम्या हूँ. सर, इन्हें क्या हुआ है? माया, घबराओ मत, तुमारे अंकल जल्दी ठीक हो जाएंगे. बलिए बताओ, यह तुमारे अंकल इंडिया क्यों आ गया है? सर, वो तो मुझे भी नहीं पता, पर आज से दो साल पहले, इनके वाइफ कली और उनके भाई विक्रम, पता नहीं अचानक से कहां गाइब हो गये? इन्होंने बहुत कोशिश की उन्हें ढूनने की, लेकिन वो नहीं मिले, और उसी गम में वो इंडिया छोड़ के चले गये. इन दोनों के फोटोग्राफ्स हैं, कली और विक्रम के? हाँ, जी सर. दिखाओ ज़रा. ये इनके वाइब कली और ये इनके भाई विक्रम. ओ, कली और विक्रम, निरच की पत्ने और निरच का भाई. अचानक, गायब कैसे हो गए दोनों भी? सर रिएक यासा तो नहीं कि इन दोनों के साथ कुछ हो क्या हूँ? हो सकता है. सर, मैंने नीरज के फोन रेकॉर्ड्स चेक की है, उन्हें अमेरिका में किसी रवी नाम के आदमी ने कई दफ़ा फुन गिये, यह रवी पोपटवाडी चाल में रहता है, सुपारी लेके खुन करता है अच्छा, रवी, ओपटवाडी चाल में रहता है, एक कॉंट्राक्ट किलर, अबना तो काम ही ही है, बोल कीसे उडाना है, एक गुंडा है, वैसे बे इस शेहर का सबसे बड़ा गुंडा तो मैं ही हूँ, अगरी पात याद रख, पैसा पुरा एडवांस चाहिए, चलेगा, ह इतना बे सब रवसे मानने के लिए, जरा उसका नाम तो बता, और वो रहता का या बे, इसका नाम, क्या, रवी है, रवी, बोपटवाडी चाल में रहता है, जरा तु मेरी सुपारी मुझे ही दे रहा है, काट दालूगा, एक बार सामने या काट दालूगा, सामने नहीं, म है, कौन है तु? छोटा सा प्यारा सा नाम है, C.I.D. C.I.D.? सुपारी खाखा के दाथ सड़गे होंगे, मरमत की जरूत है, अब बता, नीरोच को फोन करके तु नहीं बलाया था ने? हाँ, सार, मैंने नीरज को अमेरिका से यहां बुलाने के लिए फोन किया था, लेगे सार मैंने ये अपने बॉस के कहने किया सार बॉन है तेरा बॉस? सार वो तो देश चोड़ के चलाग्या सार अच्छा बाहना है मेडम, यह बहाना नहीं है मेडम, मैं सच कह रहा हूँ, मेरे यखीन कीजी सच है जूड़ हम बता कर लेंगे, तो यह बता किया क्या कहके नीरज को यहां पर बिलाए था सर, मैंने उसे लालस दिया था कि अगर अपनी बीवी के बारे में जानना है तो तो मैं उसे बहुत कुछ बता सकता हूँ सर क्या बता सेता बता क्या मता सटेओ है यह की सर मैंने उसके बीवी और उसके भाई ? तो चड़ गया फासी हमें, चड़ गया था नहीं नहीं से बढ गया, मैं सुधर चाहूँगा सर अब तो अगले जनम में तुझे सुधरने का मौका मिलेगा, तु यह बता के किसके कहने पर तुने फोन किया था, कौन है वो, हाँ? सर, सर, वो औरत, वो औरत उस वक्त वहाँ मौझूद थी सर, जब मैंने नीरेज की वीवी और उसके बाई को मारा था सर, कौन है वो औरत, उसका एड्रेस नंबर कुछ तो होगा तुमारे पास? नहीं सर, कुछ भी नहीं सर, वो वो जब भी उसे जरुवत होती थी सर, वो मुझे कॉल करती थी और हां सर, लास्टाम उसने कॉल कर की यह बोला था, कि में तेशोड के जा रही हूं सर पास सर, और मुझे कुछ नहीं मालू है सर ऐसे कैसे चली जाएगी? तो यह बताया, वो लाशे का है उन दोनों के? सबल के, सबल के सब्सक्राइब लाव इस सर प्लाप सबल के सबल के हजो के आराम से हगो इसे भूप निकालो कंदeld के आराम से दोदों मुर्दें. फ्रेडी, तरफ प्लास्टिक भी जोओ. यह सर्थ. हाँ. सचिन, फिर दम आराम से कंग काल को निकालते हैं, हाँ? कि अचितर यहींदे शुव पिर देखो अचितर शेखो. जया, तुम दोन घडी क्या करो अचितर से. सहर्थ. आंदर सी भार चांचितर से देखो. पिल्विक गर्डल को देखके लगता ये लाश लड़की की है और सर ये स्केलिटन किसी आदमी का लगता है मतलब हमारा इंफरमेशन सही था जो रवी में दिया था इसने कहा था ना मेरज का भाई और उसकी बीवी कली कि दोनों को मारा गया है ये लाश है उन दोनों की ही है सर फुटमैट के नीचे ये सोने का कड़ा मिला है सोने का कड़ा फुटमैट के नीचे ये जरूर कली की ही होगी जिस्ट सर्थ सर्थ डेशपोर्ड में ये पॉलितिन का बैग मिला है सर्थ पर पाने के वज़े से काफी खराब हो गए खोलो सराइसे जेवन्ती ये तो फोटोग्राफ्स लगते हैं लेकिन सर्थ इन फोटोग्राफ्स से क्या पता चलेगा ये तो पुरी तरह खराब हो गए जेवन्ती हाँ पर एक आदमी है जो इस कीचड में से चेहरे बार निकाल सकता है बस नीरज के शरी में वही जहर है जो मदन के शरी में और जल्दी अगर ये जहर नहीं निकाल गया तो इसकी जान को खत्रा हो सकता है बगर सर्थ ये कैसे हो सकता है जिस जहर से नीरज भजगे है उसी जहर से मदन की जान चलेगी वो इसलिए, साचिन, क्योंकि हर इंसान का शरीर और उसका इम्यून सिस्टम अलगलग तरीके से काम करता है मैंने एक इंजेक्शन देविया चाहर सहर निकल जाए याँ याँ, सालूंके ये तो नीरज की बीवी कली है और उसका भाई विक्रम ही है अच्छा, फोटोग्राफ्स का क्या हुआ? हाँ, फोटोग्राफ्स हाँ, साफ हुआ है, सालूंके साफ प्रेड़ी, जल्दी का काम शैतान का होता है, समझे? यह समझे होती तो यह बूलता है प्रेड़ी, प्रेड़ी वाँ, अरे वाँ, सालूंके वाँ उन्हें तो कमाल कर दी एक ही चाल में शै भी दी और माद भी हालू अरे कहा हो? बहार आओ देखो, मैं आ गया अच्छा, छुपन छुपई का खेल मेरे साथ देखो, मैं दस तक गिनूंगा बहार आ जाओ, वरना थेक नहीं होगा ठापप ओ, तुम हो क्या होँ? मुझे हराना है क्या? नाए इस बार इस बार चीतने की बारी मेरी है आरी तो अभी मेरी तुझे क्या लगा था? तु बच्चाएगा? तुने मेरी जिंदगी बरबाद की है अब इसके बदले में मुझे तेरी अल्वीदा निरज नहीं, अल्वीदा प्रीती, मैं प्रीती सर, माया की दोस्त हूँ, तो तु अपने साथ CID वालों को लेकर दाय था, मतलब तु बिलकुल ठीक है, यह बिलकुल ठीक है, इसके शरीर में जो जहर था वो हमने निकाल लिया है, तुम्हारा दाओ तुम पे उल पहुत हो गई तेरी हुश्यारी, जट। अधा, क्यो हमारा तुम्हें कलिया और विक्रम को? क्योंकि मैं विक्रम से शादी कर चुकी थी, मगर कली ने ये शादी मानने से साफ इंकार कर दिया था, उन्हें मनाने के लिए, मैंने उन्हें जीर के किनारे बुलाय था, यह क्य क्यों बलाया मतलब, मुझे मेरे पती से मिलने की कोई वज़ा चाहिए, क्या? ज्यादा ओवर्स्मार्ट मत बनो, मेरा भाई तुम्हारो कोई पती वती नहीं है, ओवर्स्मार्ट? हाँ, मेरे प्यारी ननत जी, यह देखिए, हमारे रिष्टेदारी का सबूत, तेरी चाल वाजिया में अच्छी तरह समझती हो, समझती हो तु फिर तैय कर लो, ना? बोलो, कितने लाग दोगी? लाग? अरे, तुझे तुम्हें एक पुटी कॉड़ी भी नहीं दूगी? विक्रम, चलो यहां से. ठीक है, नानाजी, अगर आपने मर्यादा नहीं रख्या हमारी डिष्टेटी, तो मैं क्यों रखो? अरे, ए, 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 क्या करें? ए, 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 प्पैगदो एन्हें पानी में! प्रिटी कली और विक्रम को तो तुमने मार ही डाना है तो फिर नीरज को मारनी का सोचा है ना जहर ऐसा असर करेगा थेने कभी सोचा भी नहींगा जिस मादन को उसे मारने के लिए पैसे दिये उसने खोड़ी जहर चू लिया और मर गया नजाने कितने मासूम लोगों को थोखा दिया तुमने उनसे शादी करके और पैसे हैट कर और इस सब करने में दो लोगों की जाने में ली तुम तुम्हे तो शायद फासी ही होगी फासी और में वासी हैट बीजाल कर दो लादाल कितना में जादाल याहर चूम्हें点 श्रूब है कि अच्छोब झारा तुम्हें इस अक्तOP वास्ऴ कित हैएज वास्वार नएशहार कण वनार धासी अईप